नमस्कार साथियों, गुड मॉर्निंग। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है, अपन एक Daily Current Affairs की क्लास लेते हैं जिसमें अपन उस दिन के Current Affairs को डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स gk के साथ कवर करते हैं। उसी कड़ी में आज है 15 October 2024 और आज का जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs है उसको आज के सेशन में अपन कवर करेंगे। आप चाहे कोई से भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, प्रत्येक एग्जाम के लिए यह अपनी क्लास रामबाण साबित होती है। क्लास तो रामबाण साबित होती ही है, लेकिन इस क्लास की पीडीएफ के अंदर मैं डिटेल चीजें लिखता हूं। यानी आप चाहे upsc सीएससी की भी तैयारी कर रहे हो ना, तो भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, चाहे प्री का क्वेश्चन हो चाहे मेंस का क्वेश्चन हो। तो इसकी जो पीडीएफ है वो आपको कैसे मिलेगी इस क्लास के अंत में मैं आपको बता दूंगा। चलिए पहले तो अपन इस क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2025 की मेजबानी का अधिकार किस देश को मिला है? तो जो अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ है आईएसएसएफ है, उसने आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2025 की मेजबानी भारत को दे दी है। किसको दे दी है? भारत को दे दी है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। जो अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ है उसने आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2025 की मेजबानी भारत को दे दी है। वर्तमान में आईएसएसएफ के अध्यक्ष कौन है? तो लुसियानो रोसी। कौन है? लुसियानो रोसी। लुसियानो रोसी वर्तमान के अंदर आईएसएसएफ के अध्यक्ष है। इसके अलावा जो भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ है एनआरएआई है, उसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं कलिकेश सिंह देव। कौन है? कलिकेश सिंह देव है भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष। वहीं आईएसएसएफ के अध्यक्ष की बात की जाए तो लुसियानो रोसी हैं और 2025 का जो आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप होगा वो भारत के अंदर होगा। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कल ये जो घोषणा हुई थी इस पर ये क्वेश्चन बनता है। अगला, प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी में रूस का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन बना है? जो प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी है उसमें रूस का दूसरा सबसे बड़ा जो आपूर्तिकर्ता है वो भारत बना है। तो पहला कौन है सर? पहला है सेकंड नंबर पर तो अपना भारत है। पहले की बात करें तो चीन। चीन अभी भी प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी में रूस का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है और चीन के बाद भारत है वो प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी रूस को प्रोवाइड करवाने में दूसरे स्थान पर है। सर ये प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी होती क्या है? किसी भी देश के अंदर सैन्य अभ्यास होते हैं या किसी भी देश की अर्थव्यवस्था, जैसे रूस की बात कर लेते हैं, रूस में अगर कोई युद्ध अभ्यास हो रहे हैं, उन युद्ध अभ्यासों के दौरान रूस की अर्थव्यवस्था और सेना के लिए कुछ आवश्यक माइक्रोचिप्स हो गए, सर्किट्स हो गए, मशीन टूल्स हो गए, इनकी आपूर्ति करना प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी की आपूर्ति करना कहलाता है। इसके अंदर चाइना और रूस को सबसे ज्यादा प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी देता है, आपूर्ति करता है। इसके बाद भारत दूसरे नंबर पर है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ चीजें मैं आपको बता देता हूं। जो जुलाई, जुलाई महीना था अपना, जुलाई 2024, उसके अंदर पंचानवे मिलियन डॉलर का प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी भारत ने रूस को दिया था और उससे पिछले महीने यानी जून के अंदर 60 मिलियन डॉलर ही दिया था। तो जून में तो 60 मिलियन डॉलर और अगला महीना कौन सा? जुलाई। जुलाई के अंदर पंचानवे मिलियन डॉलर दिए थे, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये दो चीज मैंने क्या लिखी है, मैंने ये लिखा है जून के अंदर तो जो प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी थी उसका 60 मिलियन डॉलर की प्रौद्योगिकी का भारत ने रूस को दिया था या भारत ने आपूर्ति की थी। इसके अलावा जुलाई के अंदर भारत ने पंचानवे मिलियन डॉलर प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी है वो रूस को दी थी। इसी के चलते भारत है वो प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी के मामले में रूस की आपूर्ति में दूसरे स्थान पर आता है, चाइना प्रथम स्थान पर आता है। सारी चीजें ध्यान रखनी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में पहली बार महिला यु, युगल पदक किसने जीता है? तो अहिका मुखर्जी और सतुर्था मुखर्जी, इन दोनों ने एशिया टेबल टेनिस चैंपियनशिप में पहली बार महिला युगल पदक जीता है। ये दोनों ही भारत की है। भारत ने पहली बार ये पदक जीता है, महिलाओं के अंदर ये पहला पदक है, महिला जोड़ी के अंदर पहला पदक है, ध्यान रखना है, ठीक है। अभी 2024 के अंदर ये कल ही जीता था, ठीक है। और ये चैंपियनशिप वर्तमान में हो कहाँ पर रही है, जो एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप है, वो मैंने एक दिन आगे क्लास में पढ़ाया था, लेकिन आपको मुझे मुझे पक्का विश्वास है आपको याद नहीं है, ठीक है। कजाकिस्तान के अस्ताना के अंदर आयोजित है, उधर की साइड मैंने ऊपर लिखा था, ठीक है, तो आपको ध्यान होना चाहिए, लेकिन आप ध्यान नहीं रखते हो, उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। कजाकिस्तान के अस्ताना में है, कजाकिस्तान के अस्ताना के अंदर क्या है ये चैंपियनशिप हो रही है, एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप। इसके अंदर अहिका मुखर्जी और सतुर्था मुखर्जी ने युगल जोड़ी के अंदर पहला पदक दिलाया है भारत को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। एक चीज और बता रहा हूं, ये एग्जाम में पूछा जाएगा, ये एग्जाम में पूछा भी जाएगा और ये भारत की वर्तमान स्थिति को भी बताता है, ठीक है। ये सूचकांक आता है, हर साल ये सूचकांक आता है, कौन जारी करता है, क्या जारी करता है, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इस क्वेश्चन को थोड़ा सीरियस होकर देख लेना, ठीक है। 2024 वैश्विक भूख सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा है? कल ही 2024 का वैश्विक भूख सूचकांक आया था, उसके अंदर भारत की स्थिति क्या रही है, ठीक है। तो भारत की स्थिति रही है 127 देशों में भारत 105वें स्थान पर रहा है। टोटल देश कितने थे? 127 देश इसके अंदर शामिल थे, इसमें से भारत की स्थिति 105वीं रही है। कितनी खराब स्थिति रही है, कितनी दयनीय स्थिति रही है, ठीक है। इसके अंदर एक जीएचआई स्कोर दिया जाता है, ठीक है। भारत का जी जीएचआई स्कोर कितना आया था? 27.3, 27.3 भारत का जीएचआई स्कोर आया था। अलग अलग श्रेणियां बांटी गई थी कि भाई मध्यम श्रेणी के भूखे कौन हैं, ठीक है, गंभीर श्रेणी के भूखे कौन हैं, जो मतलब अलग अलग जो ये श्रेणियां बांटी गई थी उसके अंदर गंभीर भूख श्रेणी के अंदर आया था भारत की श्रेणी में गंभीर भूख श्रेणी।
बहुत सारे डाटा बताऊंगा मैं, देखते जाओ भारत की स्थिति क्या है। कल इस रिपोर्ट को अच्छे से एनालिसिस किया था मैंने, ठीक है। सबसे चीज पहली मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें तो ये है कि जो 2024 की वैश्विक भूख सूचकांक आई थी उसके अंदर भारत 105वें नंबर पर रहा था। भाई भारत 105वें नंबर पर रहा था, कितनों में से रहा था? ऐसा है ना कि भाई आज मम्मी मैं बहुत तेज दौड़ा और मैं पहले स्थान आ गया, कितने लोग दौड़ रहे थे, अकेला ही दौड़ रहा था, तो पहले आएगा तो तेज नहीं भी दौड़ता तो ही पहले ही आता तू। इसीलिए 127 देश थे, ऐसा नहीं है कि कुछ देश ही शामिल थे, 127 देशों में भारत का मात्र 105वां स्थान आया है, ठीक है। इसके अंदर जो जीएचआई स्कोर दिया गया था उसके अंदर भारत ने स्कोर किया 27.3 का, और वहीं बात की जाए इस श्रेणी की तो गंभीर भूख श्रेणी के अंदर भारत आया है, ठीक है। कुछ और डाटा थे कि 13.7% आबादी वो तो कुपोषित है। कितनी? 13.7, 13.7% आबादी कुपोषित है। इसके अलावा 5 वर्ष से कम उम्र के 35.5% बच्चे अविकसित हैं। क्या चीज मैंने बोली? 5 वर्ष से कम उम्र के, यानी ऐसे बच्चे जिनकी उम्र 5 साल से कम है वो 35.5% बच्चे हैं जो अविकसित हैं। 5 वर्ष से कम उम्र के 35.5% बच्चे अविकसित हैं, ठीक है। 18.7% बच्चे कमजोर हैं। और बताऊं, 2.9% बाल मृत्यु दर है, ये भी लिखा था उसके अंदर। तो ये रिपोर्ट आई थी, ये विस्तृत रिपोर्ट है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। ये जारी कौन करता है ये पूछा जा सकता है, तो इसको जारी कौन करता है? एक आयरिश मानवीय संगठन है कंसर्न्स वर्ल्ड वाइड, और जर्मन का एक, जर्मन की एक सहायक एजेंसी है वेल्ट हैंगरफील्ड, इसके द्वारा इसको प्रदर्शित की जाती है। और इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे को अच्छी लगी ना, वो ये मेरे को लगी कि बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका जैसे देश भी मध्यम श्रेणी में थे, गंभीर श्रेणी में नहीं थे। बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका भी मध्यम भूख श्रेणी के अंदर थे, लेकिन भारत गंभीर भूख श्रेणी के अंदर था। तो ये भारत की वर्तमान स्थिति अच्छे से देख लो। बाकी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान अलग होता है, और ये अपना जो ये रिपोर्ट है इसको देख लो आप, क्या है। 2024 की वैश्विक भूख सूचकांक के अंदर भारत 105वें स्थान पर रहा था, 127 देशों में से 105वें स्थान पर रहा था। जीएचआई स्कोर 27.3 रहा था, गंभीर भूख श्रेणी के अंदर शामिल था। 5 वर्ष से कम उम्र के 35.5 बच्चे प्रतिशत बच्चे तो अविकसित हैं, 13.7% बच्चे कुपोषित हैं, 18.7% बच्चे कमजोर हैं, 2.9% है बाल मृत्यु दर है, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इस रिपोर्ट के बारे में आपको ध्यान रखना है।
ठीक है, माउंट शीशपांगमा पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अर्जुन वाजपेयी। अर्जुन वाजपेयी जी माउंट शीशपांगमा पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय बने हैं। देखिए ये भारत के पर्वतारोही हैं और जो चाइना के अंदर माउंट शीशपांगमा है वहां पर इन्होंने चढ़ाई की है। 8000 मीटर ऊंची चोटी थी जिस पर इन्होंने चढ़ाई की है। ये जो अर्जुन वाजपेयी जी हैं ये भारत के बहुत ही अच्छे पर्वतारोही माने जाते हैं। इन्होंने अलग-अलग आठ चोटियों पर चढ़ाई की अलग-अलग वर्षों में। जैसे 2010 के अंदर ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ चुके हैं, वहीं 2011 के अंदर ये माउंट लोत्से पे गए थे, 2011 के अंत के अंदर मनालसू पर गए थे, 2016 में मकालू चढ़ लिए इन्होंने, फिर 2016 के अंत के अंदर ओयू पर चढ़ाई की थी, 2018 के अंदर ये कंचनजंगा पर भी चढ़ाई कर चुके हैं, 2023 के अंत के अंदर इन्होंने अन्नपूर्णा पर चढ़ाई की थी और इस बार इन्होंने किस पर की है? शीशपांगमा पर। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है अर्जुन वाजपेयी जी के बारे में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ भाई, जाति सर्वेक्षण शुरू करने वाला तीसरा राज्य कौन सा बना है? यानी जो जाति सर्वेक्षण शुरू करने वाला तीसरा राज्य कौन सा बना है, इस क्वेश्चन के अंदर ऐसा पूछा गया है। देखिए इसके अंदर पहला और दूसरा तो है आंध्र प्रदेश और बिहार, और तीसरा बना है तेलंगाना। राजस्थान में अभी तक कोई भी जाति सर्वेक्षण शुरू नहीं हुआ है, लेकिन तेलंगाना के अंदर शुरू हुआ है। ठीक है, तेलंगाना में एक जो व्यापक घरेलू जाति सर्वेक्षण है वो शुरू भी हो गया है। ठीक है, जो आंध्र प्रदेश और बिहार के बाद ऐसा करने वाला तीसरा राज्य बना है। ठीक है, ये सर्वेक्षण कौन करवा रहा है? तो अभी आपको बताना चाहिए तेलंगाना के अंदर कांग्रेस पार्टी की सरकार है और का, कांग्रेस पार्टी की जब सरकार बनी थी, जब उन्होंने उनके चुनाव चल रहे थे तो उन्होंने एक चुनावी वादा भी किया था जिसका उद्देश्य ऐसा था कि जो ओबीसी हैं, एससी एसटी है और जो अन्य हैं उनके बीच के अंदर जो भी संसाधन है उनको लक्षित रूप से सही वितरण किया जाए, उनके वितरण को सही से सुनिश्चित किया जाए, उसके लिए हम ये जाति सर्वेक्षण करवाएंगे। ठीक है, इसके लिए कल एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने और भी पढ़ी थी कि जो पूर्व उच्च न्यायालय के न्यायाधीश न्यायमूर्ति शमीम अख्तर हैं उनके नेतृत्व में एक आयोग है, उसका उपवर्गीकरण करके उस पर अध्ययन किया जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखना है एस सी एस के उपवर्गीकरण का अध्ययन करेगा। कौन करेंगे? तो पूर्व उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश नहीं केवल न्यायाधीश हैं, न्यायमूर्ति समीर अख्तर, वो करेंगे। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, आंध्र प्रदेश और बिहार के बाद तीसरा राज्य जाति सर्वेक्षण करने वाला तेलंगाना बन गया है। अगला क्वेश्चन, भारत ने कहां पर बायोपोलीमर्स के लिए पहली प्रदर्शन सुविधा का उद्घाटन किया है? पुणे के अंदर। साइंस और टेक्नोलॉजी में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। ठीक है, तो ध्यान रखना है, ये भारत का पहला बायोपोलीमर्स के लिए प्रदर्शन सुविधा का उद्घाटन हुआ है पुणे के अंदर। ठीक है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने पुणे में प्रांज इंस्टीट्यूट जो है उसके द्वारा जो विकसित किया गया बायोपोलीमर्स है उसके लिए भारत की पहली प्रदर्शनी का कल उद्घाटन किया था। किसने किया था? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। किसके द्वारा बनाया गया ये पॉलीमर्स, बायोपोलीमर्स? प्रांज इंस्टीट्यूट के द्वारा बनाया गया है। ये सुविधा जो है ये क्या कार्य करेगी? तो ये पॉलीलैक्टिक अम्ल जिसको पीएलए बोलते हैं और जो बायोप्लास्टिक होती है उसका उत्पादन करेगी। ठीक है, भारत की जो जैव अर्थव्यवस्था है उसको लेकर बार बार इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं। इकोनॉमिक सर्वे में भी कई बार ऐसा बताया गया है भारत की जो जैव अर्थव्यवस्था है उसको लेकर। तो मैं इकोनॉमिक सर्वे के अंदर जैव अर्थव्यवस्था को लेकर क्या डाटा थे मैं आपको बता देता हूं। 2023 के अंदर भारत की जैव अर्थव्यवस्था के मूल्य की बात करें तो 150 बिलियन डॉलर है। 2030 तक इसको 300 बिलियन डॉलर पर पहुंचने का अनुमान लगाया जा रहा है, जिसके लिए अपन साढ़े आठ हजार, आठ हजार पाँच सौ से अधिक बायोटेक स्टार्टअप तथा जैव प्रौद्योगिकी में भारत की तीव्र गति के लिए ऐसे प्रोजेक्ट अपन चलाएंगे, जिसके तहत ही बायोपॉलीमर्स के लिए पहली प्रदर्शनी पुणे के अंदर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने उद्घाटित की थी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ये क्या काम करेगी? तो ये पॉलीलैक्टिक अम्ल और बायोप्लास्टिक का उत्पादन करेगी। सारी चीजें ध्यान रख लेना, एक एक चीज को रट लो। इमाइग्रेट वी 2.0 पोर्टल और ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? देखिए करंट के अंदर कोई भी क्वेश्चन आता है, बाय the way general सी बात है, क्वेश्चन आ भी जाए अपन को, अपन को नहीं भी आए। जब कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है तो फिर वहां पर अपन शुरू करते हैं सोचना कि अब ये क्या हो सकता है, क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। तो इमाइग्रेट वी 2.0 पोर्टल और ऐप किसने लॉन्च किया, ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो ये फ्री का लड्डू अगर तैयारी भी नहीं किए तो थोड़ी बहुत अगर आपको सबसे बड़ा सेंस होता है कॉमन सेंस, कॉमन सेंस से बड़ा कोई सेंस नहीं होता है दुनिया में। अगर आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो इस क्वेश्चन को कर लोगे। देखिए कैसे करना है आपको, उसके लिए सबसे पहले तो लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल वाला आइकन प्रेस करो, वीडियो को लाइक करो अगर अच्छा लग रहा है तो, नहीं लग रहा है तो डिसलाइक कर दो। और अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो इतनी देर आप रुके कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये, अच्छा तो लग रहा है लेकिन आपको लाइक नहीं करना, क्योंकि लाइक करोगे तो ये ज़्यादा लोगों तक वीडियो चला जाएगा और सर का भला हो जाएगा। ठीक है, कोई बात नहीं, हमारा भला होगा कि नहीं होगा वो देखा जाएगा, आपका भला होना जरूरी है हमारे लिए। तो अच्छे से कमेंट कर देना, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अब आपके भले की बात कर रहा हूँ, भले की बात ये, इस क्लास की पीडीएफ चाहिए जिसके अंदर डिटेल सॉल्यूशन लिखा है, वो पीडीएफ मिलेगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, एक टेलीग्राम चैनल की लिंक दे रहा हूँ, वहां से डाउनलोड कर लेना। अदरवाइज ये व्हाट्सअप नंबर है, सीधा आदेश करना कि सर क्या प्रॉब्लम है आपका, आप भेजते क्यों नहीं हो, हमें Daily Current Affairs की पीडीएफ चाहिए, आपको मिल जाएगी, हमारी Website है, इस पर जाके देख लेना। अदरवाइज आप Instagram चलाते हो तो infusion slash notes Instagram channel ID पे जाना और वहाँ पे मैसेज कर देना कि सर क्या है यार स्टोरी लगाते रहते हो, कुछ रिप्लाई करो और हमें ये भेजो, तो आपको मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, वो हम दिलवा देंगे। ठीक है, अब इस क्वेश्चन पे आते हैं। ठीक है, देख कितने यार कितने खराब आदमी हो, अभी भी लाइक नहीं कर रहे हो, चलो कोई बात नहीं, मत करो। ठीक है, इमाइग्रेट वी 2.0 पोर्टल, इमाइग्रेट यानी आप जानते हो इमिग्रेट किसको बोलते हैं, जो दूसरे देशों में जाते हैं, जिसको प्रवासी बोला जाता है, हिंदी में प्रवासी बोला जाता है। तो दूसरे देशों में जो जाते हैं प्रवासी होते हैं, उनके लिए कौन करेगा? विदेश मंत्री ही करेंगे। डॉक्टर एस जयशंकर ने इमाइग्रेट वी 2.0 पोर्टल और ऐप को लॉन्च किया है। क्या है ये?
इसके अंदर क्या क्या चीजें होगी? ये जो भारतीय श्रमिक हैं, भारतीय श्रमिक है जो विदेशों में जाते हैं, उन भारतीय श्रमिकों के लिए सुरक्षित और कानूनी प्रवास को बढ़ावा देने के लिए इमाइग्रेट वी 2.0 पोर्टल और ऐप को लॉन्च किया गया है। अभी वर्तमान के अंदर भारत में दो पॉइंट इक्यासी लाख पंजीकृत विदेशी नियोक्ता हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है, मैं ये कहना चाहता हूँ दो पॉइंट इक्यासी लाख ऐसे लोग हैं जो विदेशों के अंदर जाके रोजगार करते हैं भारत के अंदर। ये आपको बताना चाहिए कुछ सतत विकास लक्ष्य होते हैं, उसके अंदर एसडीजी जिसको बोलते हैं, एसडीजी गोल जिसको बोलते हैं, उसके अंदर अपना दसवां एसडीजी जो गोल है उसकी प्राप्ति के लिए इमाइग्रेट वी पॉइंट, वी टू पॉइंट जीरो को लॉन्च किया गया है। दसवां सतत विकास लक्ष्य क्या है? इसके अंदर दसवें सतत विकास लक्ष्य में अपना लक्ष्य ये रहता है कि व्यवस्थित और जिम्मेदार जिम्मेदार पूर्ण प्रवास को बढ़ावा देना। तो व्यवस्थित और जिम्मेदार पूर्वक प्रवास को बढ़ावा देने के लिए ये चलाया गया है, यानी एसडीजी गोल टेन को प्राप्त करने के लिए अपन ने ये चलाया है। ठीक है, ये क्या करेगा? तो ये सब बातें बोली थी उन्होंने कि भाई एक तो जो सामाजिक सुरक्षा है प्रवासियों की वो बढ़ जाएगी, इसके सामने जो पासपोर्ट जारी करते हैं हम उसका थोड़ा सरलीकरण हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अमित शाह तो गृह मंत्री है, राजनाथ सिंह, अच्छा वो बता ही देता हूँ यार, ये तो वापस आ गया क्या? देखो डॉक्टर एस जयशंकर विदेश मंत्री है, प्रधानमंत्री जी अमित शाह गृह मंत्री जी, राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री जी है। हॉकी इंडिया की हॉकी इंडिया लीग की नीलामी के पहले दिन सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? आपने एक लीग देखी होगी, इंडियन प्रीमियर लीग, जिसको आप आईपीएल बोलते हो। आईपीएल के तर्ज पर ही हॉकी के अंदर भी एक चीज शुरू हुई है, हॉकी इंडिया लीग। उसकी नीलामी हुई है और पहले ही दिन जो हरमनप्रीत सिंह है, जिसको अपन सरपंच साहब बोलते हैं, भारतीय टीम के कप्तान हैं, वो पहले ही दिन सबसे महंगे खिलाड़ी बिके थे। सोरमा हॉकी क्लब ने लिया था। किन्होंने लिया था? सोरमा हॉकी क्लब ने। अच्छा सर, सोरमा हॉकी क्लब ने जब इनको लिया तो कितने पैसे दिए इनको? तो इनको अठहत्तर लाख रुपए के अंदर लिया गया है। कल की तीन बड़ी नीलामी मैं आपको बता देता हूं, जब इतना बता दिया है तो हॉकी इंडिया लीग की नीलामी के पहले दिन सबसे महंगे खिलाड़ी बने थे हरमनप्रीत सिंह, जो भारतीय टीम के कप्तान भी हैं। पी आर श्रीजेश मेरे पर्सनल फेवरेट है, ठीक है। हरमनप्रीत सिंह जिनको सरपंच साहब बोलते हैं, कमेंट्री के अंदर आपको बता जानते हो, सोरमा हॉकी क्लब ने इनको अठहत्तर लाख के अंदर खरीदा है। इसके अलावा अभिषेक दूसरे महंगे खिलाड़ी बने थे। अभिषेक को किसने खरीदा है? तो सराची राड बंगाल टाइगर्स की टीम ने बहत्तर लाख में खरीदा है। और जो तीसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने थे वो हार्दिक सिंह बने थे, जिनको यूपी रुद्रास की टीम ने सत्तर लाख रुपए में खरीदा था। ये लीग होने कब है? तो अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार चौबीस को ये शुरू होगी भाई, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
हॉकी इंडिया लीग कब होगी? 28 दिसंबर 2024 को होगी। सबसे महंगे खिलाड़ी अभी तक के लिए पहले दिन की नीलामी में तो सोरमा हॉकी क्लब ने अठहत्तर लाख रुपए में हरमनप्रीत सिंह को खरीदा था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र ने किस राज्य में राष्ट्रपति शासन हटाया है? भाई केंद्र सरकार ने कल ही राष्ट्रपति शासन है वो हटा दिया एक राज्य में, और वो राज्य आप सब जानते हो कौन सा है, जम्मू कश्मीर है। जम्मू कश्मीर से केंद्र ने राष्ट्रपति शासन हटा दिया। ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा इसलिए हुआ है, पहले आपको बताना चाहिए 2019 के अंदर अनुच्छेद 370 और 35 ए को निरस्त कर दिया गया था। उसके बाद में जम्मू कश्मीर की पहली निर्वाचित सरकार बनी है। अब सरकार बनी है, किसने बनाई है सर? अभी विधानसभा के चुनाव हुए थे जिसके अंदर रिजल्ट आया था, जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के गठबंधन ने यहाँ पर जीत जीत हासिल की है। किस किसने? नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन ने, ठीक है। 2019 से पहले यहाँ पर चुनाव नहीं हुए थे क्योंकि अनुच्छेद दो तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए था। 2019 के अंदर इन दोनों को हटा दिया गया, 370 को भी हटा दिया गया, 35 ए को भी निरस्त कर दिया गया। उसके बाद में जम्मू कश्मीर के अंदर पहली निर्वाचित सरकार बनी है और मुख्यमंत्री के रूप में उमर अब्दुल्ला अपना दूसरा कार्यकाल करेंगे, ठीक है। कौन? उमर अब्दुल्ला करेंगे, ठीक है। ध्यान रखना है यहाँ पर कौन सी सरकार जीती है, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो गठबंधन था वो यहाँ पर जीता है। अगला क्वेश्चन, औषधि विनियामक प्राधिकरणों का उन्नीसवां अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित हुआ है? तो नई दिल्ली के अंदर। नई दिल्ली के अंदर कल ये आयोजित हुआ था औषधि विनियामक प्राधिकरणों का 19वां अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन है। तो इंपॉर्टेंट है भाई, अंतरराष्ट्रीय है तो ठीक है, ध्यान रखना है। इस जो समारोह था, ये सम्मेलन था, इसका उद्घाटन किसने किया था? तो जगत प्रकाश नड्डा ने किया था। कहां पर किया था? नई दिल्ली के अंदर किया था। उन्नीसवीं ये अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन था, किसको लेकर? औषधि विनियामक प्राधिकरण को लेकर, ठीक है। जगत प्रकाश नड्डा का नाम याद रखना है, ठीक है। इसके अंदर एक सौ चौरानवे से अधिक देश शामिल होंगे, एक सौ चौरानवे देश इसके अंदर भाग लेंगे। क्या करेंगे? ये जो भी चिकित्सा को लेकर चुनौतियां आ रही हैं, औषधि और जो उपकरण है उनको आदान प्रदान करने के अंदर या औषधि या उपकरणों के अंदर कुछ नए नवाचार करने हैं, उनको लेकर ये मीटिंग हुई थी, जिसमें एक सौ चौरानवे से अधिक देश शामिल होंगे। नई दिल्ली के अंदर ये चल रहा है, उन्नीसवें क्रम का है और इसका उद्घाटन किसने किया था? जगत प्रकाश नड्डा ने किया था। तो ये सारी चीजें मोस्ट इंपोर्टेंट है। लगातार नोबेल पुरस्कारों की घोषणाएं हो रही है, उसके तहत कल अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। तो 2024 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया, इस क्वेश्चन में ऐसा पूछा गया है। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार के इतिहास को देखा जाए तो अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनसत्तर में। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसत्तर के अंदर हुई थी। उन्नीस सौ उनसत्तर के अंदर डायनामाइट के आविष्कार पर अल्फ्रेड नोबेल की याद के अंदर ये दिया जाता है और सबसे पहले अर्थशास्त्र के अंदर अठारह सौ उनसत्तर के अंदर नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? डायनामाइट के आविष्कारकर्ता जो है अल्फ्रेड नोबेल, उनकी याद में दिया जाता है, ठीक है।
किन किन को दिया गया? तीन आदमियों को दिया गया अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार, एस मोगलू, जॉनसन और रॉबिन्सन, इन तीनों को दिया गया था। इनका पूरा नाम पूछे तो पूरे नाम भी अजीबो गरीब है, अपने भारत के होते तो रामलाल, गणेश, सुरेश, मनीष ऐसे हो जाते, लेकिन इनके नाम मैं बता देता हूँ। एक का नाम तो था डारोन एस मोलग्यू, इनका नाम है डारोन है, आगे नाम डारोन लगता है, एस मोगलू लगता है। जॉनसन के पहले लगता है साइमन, तो साइमन जॉनसन। रॉबिन्सन के पहले क्या लगता है? जेम्स ए रॉबिन्सन। ये इनके नाम थे। इन तीनों को 2024 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। किस लिए दिया गया है? इन्होंने एक रिसर्च की थी। रिसर्च का इनका टाइटल क्या था? संस्थाएं किस प्रकार समृद्धि को आकार देती हैं। कोई भी संस्था है वो किस प्रकार एक समृद्धि को आकार देती है, ये इनका टाइटल था, ठीक है। और इस इनका जो मॉडल था उसके अंदर प्रमुख तीन घटक थे। इन तीनों घटकों के साथ इन्होंने राजनीतिक संस्थाओं के निर्माण की व्याख्या भी की थी। इसके चलते इनको 2024 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखना इनके। I W L F, ठीक है, भारोत्तोलन स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? हरमनप्रीत कौर, हिना, जी रविशंकर। मैं बोलता हूं उपरोक्त सभी। सर ऐसा थोड़ी होता है, तीन तीन लोग अलग अलग खेल से संबंधित कैसे रिकॉर्ड क्या बना लिए? नहीं, देखिए जो हरमनप्रीत कौर है, इन्होंने I W L F जो राष्ट्रीय भारोत्तोलक चैंपियनशिप थी उसमें छिहत्तर किलोग्राम जो सीनियर वर्ग था, सीनियर महिला वर्ग था, उसके अंदर क्लीन एंड जर्क के अंदर तो इन्होंने दो सौ एक सौ सत्ताईस केजी वजन उठाया था और वही टोटल वजन उठाया था इन्होंने दो सौ तेईस केजी। तो ध्यान रखना है, ये एक अपने आप में रिकॉर्ड है, ठीक है। रिकॉर्ड क्या है? हरमनप्रीत कौर ने 127 किलो तो किसमें उठाया है? क्लीन एंड जर्क में। कुल वजन कितना उठाया? दो सौ तेईस केजी। महिला वर्ग के अंदर, सीनियर महिला वर्ग के अंदर छिहत्तर किलोग्राम के अंदर। वहीं अपन बात करते हैं हीना की। हीना ने भी 123 किलोग्राम तो क्लीन एंड जर्क के अंदर और कुल 211 केजी वजन उठाया था। तो ये भी जूनियर वर्ग के अंदर इनका अपना आप में एक रिकॉर्ड बनाया, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। वहीं जी रविशंकर की बात करते हैं। जी रविशंकर ने 311 किलोग्राम वजन उठाया था। इससे पहले जो नया जूनियर राष्ट्रीय रिकॉर्ड है ये यही है। इससे पहले जूनियर रिकॉर्ड था 304 केजी का, जिसको तोड़कर जी रविशंकर ने 311 केजी वजन उठाया था। तो सारे फैक्ट याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट Current Affairs. 15 October की जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs थी उसको सबको अपन ने अच्छे से कवर किया। अब आपको बताना है वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट की क्वालिटी और मेरी मेहनत आपको कैसी लग रही है। अगर मेरी मेहनत आपको अच्छी लग रही है तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, बेल वाला आइकन दबा देना, जिससे आपको प्रतिदिन नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, अच्छे अच्छे कमेंट करो। मिलते हैं कल फिर नए सेशन के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखो, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।